This is Shivam Infomedia and Open Broadcasting Services, a venture of Shivam Group, and you're watching Local TV.
Hi viewers, एक दिसंबर के Local News में आप सभी का स्वागत है। आज की दिन भर की खबरों के साथ मैं निशा आप सबके सामने मौजूद हूँ। आइए देखते हैं हेडलाइंस। Kagaznagar में रेलवे की तीसरी लाइन का काम जोरों पर। पोड़ू भूमि समस्या पर सरकार को घेरा डॉक्टर श्रीनिवास ने। Kagaznagar सीआई के रूप में रविंदर जी की नई बहाली। कौटाला के कंकलम्मा मंदिर में विशेष यात्रा महोत्सव। वरंगल पुलिस का विशेष अभियान शुरू। उत्तरी तेलंगाना में शीतलहर का प्रकोप। आदिलाबाद में व्यक्ति ने गाड़ी को लगाई आग, कहा चालान से हूँ परेशान। रेलवे की तीसरी लाइन का काम जोरों पर है। काजीपेट से बलारशाह सेक्शन में कोहरा और सिग्नलिंग में एडजस्टमेंट के चलते गाड़ियों की टाइम टेबल में काफ़ी उलटफेर हो रहा है। आए दिन ट्रेनों को बलारशाह में कई घंटों तक रुकाया जा रहा है। आज सुबह साउथ सेंट्रल रेलवे के chief engineering inspector Kaushik Banerjee ने अपनी टीम के साथ Kagaznagar से माकूड़ी तक का ट्रॉली इंस्पेक्शन किया। ये इलाका जंगलों से भरा हुआ है और ज़्यादातर अर्थवर्क का काम पूरा हो चुका है, सिर्फ पटरियां बिछानी बाकी है। इस इंस्पेक्शन में रेलवे के इंजीनियरिंग विभाग और Kagaznagar डिवीजन के वन विभाग ने भाग लिया। अपने स्थानीय दौरे पर निकले बीजेपी नेता डॉक्टर श्रीनिवास ने राउलापल्ली गांव में आज बैठक की। गांव की सबसे बड़ी समस्या पोड़ू भूमि से जुड़ी हुई है। 60 से 70 सालों से खेती कर रहे किसानों को पट्टा नहीं दिया गया। एक दिन अचानक से वन विभाग के अधिकारी आकर वहां पर खेती रोक देते हैं। तेलंगाना में ये समस्या काफ़ी आम हो चुकी है। इस समस्या का समाधान जल्द से जल्द करना चाहिए और इन किसानों को जल्द से जल्द इन ज़मीनों के पट्टे दे देना चाहिए, ऐसी डिमांड डॉक्टर श्रीनिवास ने की। Kagaznagar टाउन के पुलिस विभाग में फेरबदल हुआ। इलाके के सर्कल इंस्पेक्टर के रूप में रविंदर जी को बहाली हुई है। हाल ही में तेलंगाना पुलिस में नए पुलिस कर्मियों की ट्रेनिंग पूरी हुई और उन्हें उनके पोस्टिंग पर बहाल किया गया। सीआई बनने के तुरंत बाद रविंदर जी ने स्थानीय विधायक कोनेरू कोनप्पा से मुलाकात की। कौटाला स्थित कंकलम्मा मंदिर में विशेष पूजा और वार्षिक यात्रा महोत्सव का आयोजन हुआ। दूर दूर से काफ़ी श्रद्धालु कंकलम्मा माता जी के दर्शन करने के लिए पहुंचे। सभी ने उनका आशीर्वाद प्राप्त किया।
वरंगल पुलिस काफ़ी तेज़ी से अपराधियों पर अपना शिकंजा कस रही है। वहां के कमिश्नर तरुण जोशी जी ने विशेष मुहिम चलाते हुए सट्टा गिरोह को पकड़ना शुरू किया। पहले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और अब भारत न्यूजीलैंड टेस्ट सीरीज पर लग रहे सट्टे पर जोर देते हुए उन्होंने सटोरियों को रंगे हाथ पकड़ा। एक और गैंग का पर्दाफाश तब हुआ जब गाड़ियों के नकली इंश्योरेंस बनाने वाले पकड़े गए। ये लोग पुराने इंश्योरेंस की कलर जेरोक्स निकालकर उस पर तारीख बदलकर नकली स्टैंप मार रहे थे। इस बोगस इंश्योरेंस का ऑनलाइन में कोई रिकॉर्ड नहीं मिल रहा था। सिर्फ पुलिस को कागज़ दिखाकर लोग अपना काम चला रहे थे। तरुण जोशी जी ने लोगों से ये कहा कि ऐसे नकली कागज़ ना बनाएं और ज़रूरत पड़ने पर ऑनलाइन में मात्र हज़ार रुपयों में थर्ड पार्टी इंश्योरेंस बनाए जा सकते हैं। तरुण जोशी जी ने ये सूचना दी है कि वरंगल में चल रहे इस अभियान से नोट्स लेकर तेलंगाना पुलिस बाकी इलाकों में भी ऐसे अभियान चलाएगी। आदिलाबाद के विद्यानगर इलाके में एक व्यक्ति ने बीच चौराहे पर दिन दहाड़े सभी के सामने अपनी गाड़ी को आग लगा दी। व्यक्ति का कहना है कि आदिलाबाद शहर में गाड़ी पार्किंग की व्यवस्था चरमरा गई है। गाड़ी रखने की कोई जगह नहीं मिल रही। ऊपर से पुलिस है कि एक के बाद एक चालान मारे जा रही है। लंबे चौड़े चालानों की लिस्ट देखकर परेशान व्यक्ति ने कहा कि गाड़ी बेचने पर जितना पैसा नहीं मिलेगा, उससे ज़्यादा तो चालान भरने में पैसे लग जाएंगे। इसलिए सभी आदिलाबाद निवासियों को गाड़ी छोड़कर पैदल ही चलना चाहिए। अभी इस गाड़ी की कोई ज़रूरत नहीं कहकर व्यक्ति ने गाड़ी को आग लगा दी। मौसम विभाग ने ये सूचना दी है कि नवंबर के आखिरी हफ्ते और दिसंबर के पहले पाँच दिन उत्तरी तेलंगाना में शीतलहर का प्रकोप देखा जा सकता है। आदिलाबाद में तापमान माइनस एक डिग्री तक पहुंचने की आशंका है। वहीं कोमरम भीम जिले में तापमान 10 से 12 डिग्री तक जाने की आशंका है। साथ ही ठंडी हवा और घने कोहरे का अनुमान है।